हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे September थर्ड वीक के important current affairs. Current affairs आपके अपकमिंग एग्जाम्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करने वाले हैं, इसीलिए करंट अफेयर्स को ध्यान से सुनिएगा। और बहुत जल्द मैं या तो आप लोगों के लिए जनवरी से लेके अक्टूबर तक या फिर अप्रैल से लेके अक्टूबर तक के करंट अफेयर्स जो हम लोग सिस्टमेटिक वे में करते हैं, अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड करके, फिर जी I tag, military exercise, सबको उस फॉर्म में आप लोगों तक लेके आऊंगा। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम जो है वो बहुत जल्द आने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, हमारा जो सितंबर का मॉक टेस्ट शेड्यूल चल रहा है आप लोगों के सामने, अभी तक हम लोग यहाँ तक जितने टेस्ट हैं वो अटेम्प्ट कर चुके हैं। आपको एनालिसिस वीडियो स्टार्टिंग के दो टेस्ट के मिल चुके हैं, मॉक टेस्ट थर्ड के एनालिसिस आपको कल मिल जाएंगे। एक्सपेक्टेड है कि आपके एग्जाम जो है वो अक्टूबर एंडिंग या नवंबर में कंडक्ट करवा दिए जाएंगे। तो हमारा ये स्केड्यूल हम लोग कोशिश करेंगे जो बीस टेस्ट का हम लोगों का टारगेट है वो हम लोग अक्टूबर में ही आप लोगों तक अवेलेबल करवा दें। अगर आप लोग ये लेना चाहते हैं तो आपको बता दें, महाराजा हरि सिंह के बर्थडे पे आप लोगों को एक स्पेशल डिस्काउंट ऑफर जो है वो चल रहा है। आप लोग हमारी TRIPLE S की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे आप लोगों को ये सारे कोर्सेज जो है वो अभी डिस्काउंटेड रेट पे मिल जाएंगे। अगले आ, कल तक ये लास्ट डेट है आप लोगों को। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। I hope आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी सिटी है इंडिया की जो कि पहली स्मार्ट सिटी बनी है, किसके लिए? जो कि स्मार्ट एड्रेसेस को यूज करेगी after the implementation of a fully digital addressing system. अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रीजन क्योंकि जब कभी भी कोई भी सिटी ऐसी है या कोई भी चीज इंडिया में पहली बार होती है वो अपने आप में ही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो कौन सी है? वो है इंदौर। इंदौर पहली ऐसी स्मार्ट सिटी बनेगी जो कि स्मार्ट एड्रेसेस का जो है इस्तेमाल करेगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जा सकता है। पहला क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सी है, वो तो आपको पता है इंदौर। अब दूसरा यहाँ पे बनता है कि किसके साथ ये एम ओ you sign किया। देखो इंदौर इंडिया की सबसे साफ सिटी है। जितने भी हमारे जो आते हैं स्वच्छता अभियान के बाद जब हम लोगों ने शुरू किया था तो क्लीनेस्ट सिटी अगर कोई पूछेगा तो लगातार पांच साल से जो है इंदौर है, और ये माना जाता है कि सिक्स्थ ईयर भी लगातार सबसे साफ इंदौर ही बनेगी। अब यहाँ पे जो एक एम ओ you sign किया गया है, ये किया गया है जो एम ओ you sign किया गया है C E O of smart India Indore smart city के जो ऋषभ गुप्ता है, आई ए एस है, किसके साथ इन्होंने किया है? इन्होंने किया है पाटा नेविगेशंस के साथ, जिनको आप लोग यहां पे भी देख सकते हैं। अब ये पाटा नेविगेशंस बेसिकली क्या है, या पाटा नेविगेशंस अगर पूछा जाए किसके साथ काम करती है, तो ये काम करती है, इसके जो फाउंडर है वो रजत जैन है, को फाउंडर है, ये नहीं पूछा जाएगा। लेकिन अगर पूछा जाए पाटा जो है ये किसके साथ काम करती है, ये काम करती है इसरो के साथ।
ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ। अब एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है आपको, अगर एग्जामिनर, क्योंकि देखो अब जो आपकी एजेंसीज पेपर करवाएंगी वो जरूरी नहीं है पहले की तरह घिसे पिटे क्वेश्चंस को ही उठाकर डाले, हो सकता है क्वेश्चन पेपर का लेवल भी बढ़ाया जाए। तो हमें अपने आप को प्रिपेयर करना है करंट अफेयर्स को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने के लिए। अगर सी बी टी एग्जाम्स होंगे तो काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए। अब देखो जो पाटा ऑर्गेनाइजेशन है, ये नेविगेशन है, पेपर में डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि इंडिया की पहली सिटी है जो इंदौर, जो कि अभी हाल ही में smart city with smart addresses बनेगी, जो फुली डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम को इंप्लीमेंट करेगी, ये किसके साथ कर रही है, तो ये भी याद रखना है, ये पाटा नेविगेशंस के साथ करने जा रही है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में किसे एक ऑनरेरी रैंक जो मिला है general of the Nepali army का, नेपाली प्रेसिडेंट के द्वारा, जो नेपाल की प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी ने दिया है। अब ये अवार्ड किसे मिला? देखो अभी थोड़े दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था, मलेशिया ने भी हाल ही में हमारे एक नेवल ऑफिसर को, ये आपका होमवर्क है, नेवल ऑफिसर को अवार्ड दिया है, जो वहां का टॉप मोस्ट रैंक होता है ऑर्डर, या फिर हम बात करें एक अवार्ड दिया है, आपको बताना है किसे दिया था, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे जो ये अवार्ड है, ये ये जो एक honorary general of the Nepali army का जो अवार्ड मिला है, ये किसे मिला है? ये मिला है इंडिया के चीफ मनोज चंद्रशेखर पांडे जी को। ये हर साल जो है मिलता है, नेपाल के द्वारा हर साल दिया जाता है, तो ये याद रखना। मनोज पांडे जो हैं इन्हें ये इस बार ये अवार्ड मिला है। तो ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन, जो अवार्ड्स कैटेगरी में क्वेश्चंस बनते हैं ना, इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पेपर में, तो इनको थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। हिंदी दिवस की अगर बात की जाए, हर साल चौदह सितंबर के दिन हम इसको मनाते हैं। काफी कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन अगर एग्जामिनर चाहेगा तो इसको थोड़ा सा मोल्ड करके डाल सकते हैं, क्योंकि देखो हिंदी दिवस अगर आपसे पूछा जाएगा, हिंदी दिवस हम लोग मनाते हैं हर साल कब? चौदह सितंबर के दिन। अब चौदह सितंबर के दिन ही हम इसको क्यों मनाते हैं? क्योंकि देखो चौदह सितंबर के दिन जो हिंदी अगर पूछा जाए पहली बार कब किया गया था, तो ये किया गया था फोर्टीन्थ सितंबर नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, ठीक है। ये वाली डेट भी याद रख लेना। अब यहाँ पे ये जो दिन है ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है हिंदी की इंपॉर्टेंस को समझने के लिए, और जितना भी अवेयरनेस है या फिर अबाउट हिंदी लैंग्वेज उसको प्रमोट करने के लिए यहाँ पे किया जाता है। अब कभी अगर आपसे पूछा जाए पेपर पे कि वर्ल्ड हिंदी डे कब मनाया जाता है, अब वर्ल्ड हिंदी डे अगर पूछा जाएगा, बहुत सारे बच्चे इसको फोर्टीन सितंबर मार्क करके आएंगे, तो आपको इसीलिए यहाँ पे रखा गया है। देखो वर्ल्ड हिंदी डे हर साल दस जनवरी के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। अब ये चीज याद रखना, world Hindi day across globe में दस जनवरी को मनाया जाता है। अब चौदह सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है, तो आपको बताऊं, चौदह सितंबर के दिन हिंदी दिवस इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि हिंदी को अडॉप्ट किया गया था as the official language of the Union of India, ठीक है। तो ये चौदह सितंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को जो है किया गया था हिंदी को। देखो आपके कहीं सिलेबस में लैंग्वेजेस के ऊपर भी है, तो हिंदी का अगर पूछा जाएगा कि ऐड कब किया था, वो किया गया था चौदह सितंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को। और हिंदी दिवस पहला कब मनाया गया था, ये मनाया गया था नाइनटीन फिफ्टी थ्री को। लेकिन अगर पूछा जाएगा वर्ल्ड हिंदी डे, तो ये मनाया जाता है दस जनवरी को। इंपॉर्टेंट डेट्स पे भी क्वेश्चन बनते हैं, अगर हो सकेगा तो मैं आप लोगों के लिए, मैं सोच रहा हूँ, अभी काम कर रहा हूँ, थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, आ, मैं शायद से आप लोगों के लिए बारह लेक्चर लेके आऊंगा जिसमें इंपॉर्टेंट डेट्स जितनी भी आई हैं, उनकी जो थीम थी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, इस तरीके से ले आऊंगा, आठ आठ दस दस मिनट की वीडियो बना के, ताकि आप लोगों को उसी में सारा कवर हो जाए। तो नेक्स्ट पे आते हैं। फिलहाल ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होगा, इसको नोट कर लेना। अभी हाल ही में सेंट्रल जू अथॉरिटी के द्वारा Padmaja Naidu Himalayan zoological park, जिसको P N H Z P भी कहा जाता है, इसको रिकॉग्नाइज किया गया है as a best zoo in India. अब देखो दो तरीके से ये क्वेश्चन भी बन सकता है पेपर में। पहला आप लोगों का जो स्टैटिक जीके की फॉर्म में क्वेश्चन बनता है, बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं वो सारे नेशनल पार्क्स, टाइगर रिजर्व्स, इन सबको पढ़ना शुरू कर देते हैं। देखो पेपर में आपको क्वेश्चन वही पूछा जाता है जो कि करंट अफेयर्स में होता है। अब आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि Padmaja Naidu Himalayan zoological park है कहाँ पे, ये स्टैटिक जीके की फॉर्म में आ सकता है। तो ये कहाँ पे है, तो ये जो पार्क है ये आपको मिलेगा दार्जिलिंग में, वेस्ट बंगाल में। ठीक है, पहला क्वेश्चन तो ये। दूसरा आपको ये याद रखना है, अगर आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा कि बेस्ट जू कौन सा है, तो आपको इसका नाम भी याद रखना है। तीसरा पॉइंट यहाँ पे क्या बनता है, अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ये जो जू है ये फेमस किसके लिए है या फिर यहाँ पे मेन अट्रैक्शन क्या है, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको रेड पांडा जो है वो देखने को मिलते हैं, इसीलिए ये जो मेन अट्रैक्शन है इसकी वो ये है। तो तीन तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, तीनों को याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं। देखो ये जो क्वेश्चन है as per the Kantar brands most valuable Indian brands, ये रिपोर्ट दो हज़ार चौदह से ये लोग सबमिट करते आ रहे हैं। हर साल इनका जो रैंक वन था वो चेंज नहीं होता था और पहली बार इनका जो रैंक वन है वो चेंज हुआ है। दो हज़ार चौदह से लेके दो हज़ार इक्कीस तक कौन सा ब्रांड था जो टॉप मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड माना जाता था, इंडियन ब्रांड माना जाता था, तो ये था हमारा यहाँ पे एच डी एफ सी। ठीक है, लेकिन इस साल दो हज़ार बाईस में ये चेंज हुआ है। अब दो हज़ार बाईस में चेंज हुआ है तो यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कब बनता है, जब एक पूरा ट्रेंड चलता है। देखो अब आपको पता है कि आ, ये ब्रांड है, ये ही बनते आ रहा है। एग्जामिनर कभी नहीं पूछेगा कि पिछले सात आठ साल से यही चलते आ रहा है, सबको पता है कि अगर किसी को पुराना भी याद है तो भी आंसर कर देगा। जब चेंज होता है तब वो ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है और इस बार ये चेंज हुआ है। इस बार कौन बना है, इस बार बना है T C S, Tata consultancy services जो है ये रैंक वन आया है इस बार। और अगर पूछा जाए रैंक टू कौन सा, तो इस बार एच डी एफ सी ही आपका रैंक सेकंड जो है वो माना गया है। किसके द्वारा, अब ये भी याद रखना, एग्जामिनर क्या पूछता है, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग रिपोर्ट्स हैं जो आती हैं, वैसे उसी में एक सबसे इंपॉर्टेंट आती है Kantar brands most valuable Indian brands की, तो इस बार ये चेंज हुआ है तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, जिसको हम S A double F SAFF बहुत सारे लोग कहते हैं, इसकी अंडर सेवनटीन चैंपियनशिप हुई है। जीती किसने है? ये टाइटल जीता है इंडिया ने। या तो डायरेक्ट आपसे विनर पूछेगा एग्जामिनर, या तो पूछेगा कि ये जो आपकी इस बार हुई है ये हुई कहां पे है। तो आपको बता दूं ये हुई कहां पे है, ये इस बार हुई है आप लोगों की श्रीलंका में। अब ये जो श्रीलंका में कंडक्ट करवाई गई है, इंडिया ने जीता है, हराया किसको है? इंडिया ने हराया है नेपाल को, ठीक है। अब ये पॉइंट। अब एक और चीज मैं बताता हूं, अभी रिसेंटली आप लोगों ने देखा एशिया कप हुआ है, जिसको किसने जीता है? जिसको जीता है श्रीलंका ने। श्रीलंका ने एशिया कप को जीता, श्रीलंका ने एशिया कप को जीता। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि इस बार इसका होस्ट कौन था, आप लोगों ने देखा कि मैचेस आपके दुबई में हुए हैं, ऑप्शन में आपको यू ए ई दिखेगा, इसको मार्क मत करना, इसको इसका जो होस्ट था वो श्रीलंका ही था, ठीक है। तभी आप लोगों को एड में हर बार वो दिख रहा दिखने को मिलता था विजिट श्रीलंका, तो इसका जो मेन होस्ट था वो श्रीलंका था, बट किसी की रीजन की वजह से जो एक इस समय क्राइसिस आने ये होस्ट नहीं कर पाए। वहीं अगर हम बात करें FIFA under seventeen world cup की, जो वुमेन कैटेगरी का होगा, ये कहां पे होगा? ये होगा इंडिया में। फीफा ने इंडिया पे बैन लगाया था जिसको हटा दिया गया है, ये भी याद रखना। रीजन क्या है, क्योंकि जब बैन लगा था तो उसके बाद ये कहा जा रहा था कि अब ये इवेंट जो है ये इंडिया में नहीं होगा, बट ये बैन हटने के बाद अब ये इवेंट भी इंडिया में ही होगा, ठीक है। तो ये चीजें याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में इंडिया के टेनिस प्लेयर थे, फॉर्मर टेनिस प्लेयर और डेविस कप कैप्टन थे नरेश कुमार। देखो जब भी कोई निधन होता है या ऑबिचुअरीज पे क्वेश्चंस बनते हैं तो वो किस तरीके से बनते हैं, वो ये पूछा जाता है कि ये किस फील्ड से रिलेटेड थे। आपको पेपर में पूछा जाएगा अगर ये क्वेश्चन आता है कि नरेश कुमार जिनका रिसेंटली निधन हुआ है ये कौन सी फील्ड से थे, तो ये टेनिस प्लेयर थे, बहुत फेमस टेनिस प्लेयर थे अपने जमाने में। और साथ ही साथ आपको बता दूं ये जो यहाँ पे क्वेश्चन है कि किस साल इन्हें फर्स्ट टेनिस कोच थे जिनको Dronacharya life time achievement award भी मिला था। पहले थे जिनको मिला था, देखो दो हज़ार बीस में मिला। अब पेपर में ये पूछा जा सकता है कि द्रोणाचार्य अवार्ड अगर आपसे पूछा जाए किस कैटेगरी में मिलता है, देखो है तो स्पोर्ट्स कैटेगरी में, लेकिन मिलता किसको है, ये अवार्ड मिलता है जितने भी कोचेज होते हैं उन्हें, ठीक है। और अगर कभी आपसे पूछा जाए जो प्लेयर्स हैं उनको क्या मिलता है, उनको अर्जुन अवार्ड मिलता है। और पहले जो मिलता था उसका नाम था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जो कि टॉप मोस्ट अवार्ड माना जाता है स्पोर्ट्स का, लेकिन इसका नाम अब बदल दिया गया है। और ये आपका होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में बताना कि अब किस नाम से हम लोग जानते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को। नेक्स्ट पे आते हैं, देखो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। नेशनल इंजीनियर्स डे हर साल मनाया जाता है पंद्रह सितंबर के दिन। किसका बर्थ एनिवर्सरी होती है? ये होती है एम विश्वेश्वरैया जी की बर्थ एनिवर्सरी, ठीक है। ये भारत रत्न अवार्डी थे ये। लेकिन अगर आपसे कभी पूछा जाए कि किस जगह के दीवान थे, यानी कि किस प्रिंसली स्टेट के दीवान थे, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ये मैसूर के दीवान थे। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन बनता है, काफी इंपॉर्टेंट होगा ये भी।
इंजीनियर्स डे कब मनाया जाता है ये तो आपको याद रखना ही है, किसकी आ, किसके बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है ये भी याद रखना। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करूं, ये क्वेश्चन आपको जो है दो तरीके से पूछा जाएगा। ये भी आ, बिहार सी एम के जो सी एम है, क्या नाम है उनका, नीतीश कुमार जी। इन्होंने अभी हाल ही में इनॉग्रेट किया है लॉन्गेस्ट रबर डैम जिसका नाम है गया जी डैम। अब यहाँ पे आप लोगों को ये याद रखने का एक तरीका भी है, अगर आप लोगों ने आ, कभी देखा होगा, जगह का नाम सुना होगा बोध गया। बोध गया कहाँ पे है? बोध गया आपका है बिहार में। तो अगर आपको पूछा जाएगा गया जी कहाँ पे, डैम कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है, तो ये बिहार में हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज, किस रिवर के ऊपर हुआ है, क्योंकि आपके सिलेबस में रिवर एंड लेक्स भी हैं। इसको हम लोग फाल्गु रिवर या फाल्गु रिवर ऐसे भी कहते हैं, ऐसे भी कुछ लोग इसको लिखते हैं। फाल्गु रिवर के ऊपर ये किया गया है, तो ये याद रखिएगा। ये स्टील फुट ओवर ब्रिज है जिसको विजिटर के लिए ओपन कर दिया गया है। प्रतिपक्ष मेला जो इनका एक ऑब्जर्व किया जाता है हर साल, उस दौरान इसको यहाँ पे कर दिया गया है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब ये पहला पॉइंट, और ये आप याद रखिएगा अगर पूछा जाए फाल्गु रिवर जो है ओरिजिनेट कहाँ से होती है, फाल्गु रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है, तो ये झारखंड से ओरिजिनेट होती है, ठीक है, झारखंड से ओरिजिनेट होती है, ठीक है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की अगर मैं बात करूं, as per the chain Chainalysis the third group global crypto adoption index जो अभी हाल ही में आया है सितंबर दो हज़ार बाईस में, इंडिया का क्या रैंक रहा है और कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने टॉप किया है लगातार दूसरे साल। क्रिप्टो की अगर बात की जाए तो इंडिया का जो इस बार रैंक रहा है वो रहा है फोर्थ, और अगर आपसे पूछा जाए कि टॉप किसने किया है तो वो टॉप किया है वियतनाम ने लगातार दूसरे साल, ठीक है। तो ये दोनों इंडेक्स आपको याद रखने हैं क्योंकि अभी बहुत सारे इंडेक्सेस आना शुरू हो जाएंगे अक्टूबर में। आपको नोबेल प्राइजेस, बहुत सारी चीजें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्या जो कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट है कि एग्जाम में पूछी जाएगी ही जाएगी। अगर आपको नोबेल प्राइजेस जैसे अक्टूबर आते ही मिलना शुरू हो जाएंगे तो आपको पुराने याद रखने की जरूरत नहीं है, पढ़े हैं तो बहुत अच्छी बात है, अब आपको नए ही पूछे जाएंगे। अगर आपका एग्जाम नवंबर में जाता है तो आपको अक्टूबर वाले पढ़ के जाने पड़ेंगे। सी बी टी में ये क्वेश्चंस हंड्रेड एंड टेन परसेंट बनते ही बनते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सा ऐसा बैंक है जिसने सिक्सटी थर्ड रैंक आया है in the best work places in Asia twenty twenty two, और ये एकमात्र इंडिया का बैंक बना है जो कि इसमें लिस्ट हुआ है by great place to work. तो ये कौन सा बैंक है? तो ये है फेडरल बैंक, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के ऊपर। अभी कौन सी ऐसी इंडियन पर्सनालिटी है जो कि सेवेंटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर बने हैं? अब यहाँ पे क्वेश्चन ये किस तरीके से बनता है, दो तरीके से आपको याद रखना है। सेवेंटी फिफ्थ कौन थे? सेवेंटी फिफ्थ थे हमारे प्रणव वेंकटेश, ठीक है, ये सेवेंटी फिफ्थ है। पेपर में पूछा जाएगा प्रणव वेंकटेश किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, याद रखना चेस। सेवेंटी सिक्स्थ कौन बने हैं? सेवेंटी सिक्स्थ बने हैं वापस से, क्या नाम है इनका? प्रणव ही नाम है लेकिन आनंद। तो दोनों प्रणव याद रख लेना। आ, पिछले बार जो थे वो वेंकटेश थे, इस बार जो है वो आनंद है। सेवेंटी सिक्स ग्रैंड चैंप जो ग्रैंड मास्टर बने हैं उनका नाम है प्रणव वेंकटेश, ठीक है। इनको भी आ, ये चीज याद रखना। ग्रैंड मास्टर जो है ये हाईएस्ट टाइटल होता है वर्ल्ड चैंपियनशिप के बाद अगर हम बात करें चेस प्लेयर्स के लिए, आ, जो कि फिडे के द्वारा रखा गया है, चेस फेडरेशन के द्वारा, तो ये अभी पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में आ, जो यूनाइटेड नेशन इंटरनेशनल डे है for the prevention preservation of the ozone layer twenty twenty two observe किया गया है अक्रॉस the globe. ये कब किया जाता है? तो देखो ओजोन लेयर के लिए जो ये वर्ल्ड ओजोन डे के रूप में मनाया जाता है, या फिर जिसको हम लोग ग्लोबल ओजोन डे भी कहते हैं, ये हर साल कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सोलह सितंबर के दिन, ठीक है। हर साल इसी दिन ये ऑब्जर्व किया जाता है। अब इसकी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? इसकी इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है थीम। इस बार इसकी थीम क्या थी? इसकी जो थीम थी, आज ही सुबह आपको आ, सक्षम सर ने भी पढ़ाया था, जितनी भी हम लोगों ने एनवायरमेंट इकोलॉजी पे जितने भी कन्वेंशंस और जितने भी प्रोटोकॉल्स होते हैं या एग्रीमेंट्स होते हैं वो सब पे एक लेक्चर बनाया है। इसका क्या था? इसकी थीम थी Montreal protocol at the rate thirty five global cooperation protect protecting life on earth. मैं रिपीट कर देता हूं, इसकी थीम थी Montreal protocol at the rate thirty five global cooperation protecting life on earth. बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये याद रखना, थीम पे पूछे जाते हैं। हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जो कि जिसे फाइव जी यानी कि फिफ्थ जनरेशन टेलीकॉम सर्विसेज का जो फर्स्ट फेज है जो लॉन्च कर दिया गया है इंडिया में। बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि देखो फाइव जी पे जब भी क्वेश्चंस बनेंगे या फिर जो भी मैंने आपको बताया, जब कभी भी कोई भी इंडिया की फर्स्ट स्टेट होती है, अब जैसे देखो पेपर में जो भी रिसेंटली हमारे हुए थे थोड़ी टाइम पहले जे के एस एस बी के द्वारा कंडक्ट कराए गए थे, उसमें क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहली कौन सी स्टेट है जिधर एल पी जी पहुंचा, पहली स्टेट कौन सी है जो कि ऑर्गेनिक है, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और यहाँ पे अगर पूछा जाएगा पहली स्टेट कौन सी है जिसमें five G telecom services first phase की लॉन्च की गई है, तो ये है ओडिशा। ओडिशा में इसको लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा किया गया? जो इस समय हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, किसके? Communication and electronics information and technology के, क्या नाम है इनका? इनका नाम है अश्विनी वैष्णव, इन दोनों ने हाल ही में अनाउंस किया है, तो ये याद रखिएगा। तो ये पहला ऐसा स्टेट है जहां पे लॉन्च किया गया है। और फाइव जी की अगर बात की जाए तो ये तकरीबन टेन टाइम फास्टर है फोर जी से और थर्टी टाइम फास्टर है थ्री जी टेक्नोलॉजी से, तो इसीलिए यहाँ पे है। अब एक और चीज यहाँ पे आपको बतानी चाहिए फाइव जी के रिलेटेड, जैसे कि अब जैसे इतनी ज्यादा रेडिएशंस आएंगी तो इस रेडिएशंस के लिए भी एक नॉर्म सेट करी गई है। वो नॉर्म्स किसके द्वारा सेट की गई हैं? वो की गई है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पे जो नॉर्म सेट की है उसकी हेल्प से यहाँ पे ये चीजें शुरू की गई हैं। और अगर आपको बताऊं फाइव जी लैब जो है वो बनाई गई है, ये मैंने आपको पहले बताया था, ओडिशा में ही। किसके साथ यहाँ पे हुआ है एग्रीमेंट? आई I T Madras के साथ। तो ये याद रखना, आई I T Madras ने किसके साथ किया है? ओडिशा के साथ, फाइव जी लैब्स के लिए भी, तो ये भी याद रखना, ठीक है। ये क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सऊदी अरेबिया ने किसको बीट कर दिया है ताकि अब वो क्या बन गया है? इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट ऑयल सप्लायर। अब यहां पे क्वेश्चन क्या है, देखो इंडिया ऑयल जिनसे लेता है, ठीक है, ऑयल सप्लायर जो यहाँ पे बन चुके हैं। अभी रिसेंटली आपको बता दूं, अगर पूछा जाए टॉप पे कौन है, सबसे पहले आएगा फर्स्ट पे कौन है, वो है इराक। और इराक ही काफी टाइम से यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके बाद अभी रिसेंटली थोड़े टाइम पहले क्या हुआ था, रशिया जो था वो आ चुका था, बट वापस से अब यहाँ पे कौन आ चुका है, ये आ गया है सऊदी अरेबिया, ठीक है। अब यहाँ पे चीजें आप लोग याद रखना, ये आप लोगों को पूछे जा सकते हैं। और अगर ऑयल परचेजर की बात की जाएगी, आ, इंडिया किससे यहाँ पे करता है, सॉरी यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाएगा इंडिया का सबसे ज्यादा कौन है जो बना है, सऊदी अरेबिया बन गया है यहाँ पे सेकंड पे। लार्जेस्ट कौन सा है, वो है इराक का इराक, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी इंडियन साइंटिस्ट हैं जिनको रिसेंटली कंफर्ट करा गया है France Legion of Honour award के साथ? ये बहुत ही एक बड़ा अवार्ड है, किसे मिला है? ये पद्मश्री अवार्डी ऑलरेडी है डॉक्टर स्वाति पिरामल को यहाँ पे ये इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फ्रांस का ये टॉप सिविलियन अवार्ड है और जब कभी भी किसी इंडियन को इस तरीके के अवार्ड मिलते हैं तो ये पेपर में आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने रिसेंटली अक्वायर करा है अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड को? अंबुजा सीमेंट्स लिमिटेड और ए सी सी लिमिटेड को यहाँ पे इन्होंने किया है और इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट सीमेंट मैन्युफैक्चरर अब ये बन चुके हैं। देखो ये अभी हाल ही में जो एक हुआ है आ, पूरा एक्विजिशन जो किया है ये किया गया है अदानी ग्रुप्स के द्वारा। अदानी ग्रुप्स इस समय अगर अभी थोड़े टाइम के लिए दुनिया के सेकंड रिचेस्ट पर्सन, और ये इंडिया के नहीं दुनिया के, आप लोग देख सकते हैं अदानी ग्रुप्स का जो यहाँ पे ग्राफ है वो किस स्पीड से बढ़ रहा है, क्योंकि मुकेश अंबानी हम लोग पिछले काफी टाइम से पढ़ा रहे हैं, आप लोग देखते आ रहे हैं कि मुकेश अंबानी टॉप पे थे, लेकिन अदानी ग्रुप्स बहुत ही ज्यादा तेजी से ग्रो कर रहा है। और जो ये मेन एक्विजिशन के पीछे जो रीजन है वो ये है कि अदानी ग्रुप्स का जो फ्यूचर का टारगेट है जो भी है उसके लिए जो सीमेंट की जो उनको जरूरत पड़ेगी उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने यहाँ पे इसको किया और सेकंड लार्जेस्ट ये बन चुके हैं इस समय। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगर पूछा जाए ये सेकंड लार्जेस्ट बने हैं तो लार्जेस्ट कौन सा है, तो लार्जेस्ट जो इस समय है इंडिया का वो है अल्ट्राटेक सीमेंट, ठीक है। तो इस समय पहले पे है अल्ट्राटेक सीमेंट जो लार्जेस्ट प्लेयर है, आ, लेकिन बहुत जल्द ये भी कहा जा रहा है कि ए सी सी या अंबुजा सीमेंट्स उसको भी ओवरटेक कर जाएंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी पर्सनैलिटी है जिन्होंने एक बुक को रिलीज किया है जिसका टाइटल था Ambedkar and Modi reformers ideas performers implementation. अब यहां पे ये जो किया गया है ये किसने किया है, जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी। इस समय कौन है प्रेसिडेंट हमारी, वो है Draupadi Murmu ji. Draupadi Murmu second women president है, लेकिन फर्स्ट ट्राइबल प्रेसिडेंट है, यानी कि ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं, ठीक है। ये चीजें याद रखना। फर्स्ट वुमेन कौन सी थी, फर्स्ट वुमेन थी हमारी प्रतिभा पाटिल जी, ठीक है, ये भी याद रखना। अगर आपसे पूछा जाएगा कि जो द्रौपदी मुर्मू है वो कौन सी प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, fourteen, fifteen, thirteen, twelfth, comment box में लिख के बताना, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। ये अब आप लोग भी देखें कि कितना ध्यान से चीजों को सुनते हैं। तो इस बुक को जो अभी हाल ही में रिलीज किया गया है वो किया गया है रामनाथ कोविंद जी के द्वारा, जिसमें जितना भी लाइफ है, वर्क्स है, अचीवमेंट है डॉक्टर बी आर अम्बेडकर की, वो लिखी गई है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा world patient safety day observe किया गया है पूरे ग्लोब में, जिसकी थीम थी मेडिकेशन सेफ्टी। अब ये डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? देखो ये ऑब्जर्व किया जाता है सत्रह सितंबर को, लेकिन सबसे ज्यादा सितंबर में इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाता है वो आता है सोलह सितंबर। जैसे कि मैंने आपको बताया ओजोन डे बहुत बार पूछा गया है। सितंबर महीने को ही हम लोग एक आ, पूरे महीने को ही हम लोग ऑब्जर्व करते हैं किसमें, मंथ ऑफ न्यूट्रिशन या फिर न्यूट्रिशन मंथ के रूप में, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, पोषण माह, ठीक है। अब इसके अलावा न्यूट्रिशन मंथ तो आ गया सितंबर, बहुत सारी अभी थोड़े टाइम पहले हम लोगों ने न्यूट्रिशन वीक भी शुरू किया है, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, आप लोगों को बताना है कब से कब मनाया जाता है। मेडिकेशन जो है इसकी थीम थी मेडिकेशन सेफ्टी, थीम को भी याद रखिएगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में। जिनेवा कहां है? स्विट्जरलैंड में।
ठीक है, नेक्स्ट पे आओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर यहाँ पे बात की जाए, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी सिटी है या सॉरी स्टेट या यूटी है जिसने पार्टनर करा है गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली के साथ, ताकि जितना भी स्टबल बर्निंग होती है जो कि जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूशन जो है वो नॉर्दर्न स्टेट्स को फेस करना पड़ता है, खासतौर को दिल्ली को और यूपी को, तो इसको रोकने के लिए जो अभी हाल ही में आ, किया गया है ये प्यूसा बायो डिकम्पोजर की हेल्प के थ्रू ये कोशिश की जाएगी कि कम करने की। तो किस स्टेट ने यहाँ पे किया है? देखो सबसे ज्यादा ये किया जाता है पंजाब और हरियाणा के द्वारा, लेकिन किसने किया है? ये किया गया है पंजाब और दिल्ली गवर्नमेंट। अब याद रखने का तरीका क्या है, देखो दिल्ली में भी आप सरकार है, आप आम आदमी पार्टी की, और पंजाब में भी किसकी है? आम आदमी पार्टी की। तो यहाँ पे ये चीज याद रखना, आप सरकार ने यहाँ पे हेल्प करी है, सॉरी पंजाब और दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ पे आपस में एक टाई अप किया है ताकि ये जो जितना पोल्यूशन होता है इसको कंट्रोल में किया जा सके और जितना भी ये सबटल बर्निंग होती है इसको कम किया जा सके। ठीक है, क्योंकि बहुत ही ज्यादा पोल्यूशन यहाँ पे होता है। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में आ, मुझे याद है जब मैंने अपनी प्रिपरेशन शुरू की थी, सात से आठ साल अब इसको भी होने लगे हैं, मुझे ये डेट यहाँ से याद रहती है। आ, कौन सी कंट्री है जिसने अपनी कैपिटल का नाम अस्ताना जो था वापस कर दिया है and extend the presidential term to seven year five seven years from five years sorry. अब यहाँ पे क्या है, आ, पहले कजाकिस्तान जो थी, इसका आंसर कजाकिस्तान है, मैं ये भी बता देता हूँ। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अपनी कैपिटल का नाम क्या कर दिया है आ, वापस से अस्ताना। पहले क्या कर दिया गया था, अभी पिछले दो साल पहले ही इन्होंने किया था नूर सुल्तान। ठीक है, अब ये भी आ सकता है आपको, जरूरी नहीं है आपको अस्ताना पूछा जाए। अगर पेपर में क्वेश्चन पूछा जाएगा कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है और आपको ऑप्शन में दे दिए जाएंगे नूर सुल्तान और अस्ताना, किसको मार्क करेंगे? बहुत सारे बच्चे जिनको नहीं पता तो वो गलत मार्क इसका कर सकते हैं। इसका आंसर होगा अब अस्ताना। इन्होंने वापस से चेंज कर दिया और जो इनका प्रेसिडेंशियल टर्म चलता था पांच साल का, उसको भी बढ़ा के कर दिया सात साल। ठीक, और ये नाम जो है चेंज होते जाते हैं, जैसे इंडोनेशिया में भी चेंज हुआ था, तो ये याद रखना आप लोग। नेक्स्ट पे आते हैं। As per the Forbes real time billionaire list released on sixteen September. देखो ये जो रियल टाइम बिलियनियर लिस्ट है ये चेंज होती रहती है। पेपर में अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको स्पेसिफिक मंथ भी दिया जाएगा और वो नाम तभी आपको न्यूज में, ये अगर paper point of view, exam point of view से पूछा जाए तो ये आपको क्वेश्चन तभी पूछा जाएगा जब एक बहुत बड़ा चेंज होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि गौतम अदानी जो थे सेकंड रिचेस्ट तो बन गए हैं, लेकिन इन्होंने किसको पीछे किया था? टॉप पे कौन है? वो है एलन मस्क। पीछे किसको किया था? इन्होंने किया था जेफ बेजोस को। जेफ बेजोस को इन्होंने अभी हाल ही में आ, एक सेकेंड रुकिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन जो है, सॉरी जेफ बेजोस ऑलरेडी पीछे ही थे इनसे, इन्होंने किया था बर्नार्ड अर्नोल्ट को, जो कि एल वी कंपनी के जो है मालिक है, इनको पीछे किया है। इंडिविजुअल के लिस्ट अगर बात करें तो उस पर, ठीक है, टॉप मोस्ट पे एलन मस्क ही है, सेकंड पे गौतम अदानी पहुंचे हैं अभी थोड़े टाइम के लिए, ठीक है। इन्होंने जेफ बेजोस को ऑलरेडी पिछले ही हफ्ते, एक दो हफ्ते पहले ही पीछे कर दिया था, तो वो फोर्थ पे चले गए थे, ये थर्ड पे आ गए थे, लेकिन अब ये सेकंड पे आया, वापस से शायद ये थर्ड पे चले गए हैं, एक बार चेक करना पड़ेगा, बट इस कर, इसके अकॉर्डिंग तो यहाँ पे आपको आंसर यही होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में यहाँ पे आपको बताना है जो सेवनटीन्थ एडिशन हुआ है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप का, जो कि कहाँ पे कंडक्ट हुआ है, सर्बिया में। सर्बिया में कहाँ पे, बेलग्रेड में। इसमें आपको बताना है कि करेक्ट ऑप्शन कौन कौन से हैं। देखो इंडिया के अगर मैं आपको पहले बता देता हूं, आपको दो नाम याद रखने हैं इस पूरे टूर्नामेंट में, इस पूरे चैंपियनशिप में इंडिया ने दो मेडल ही टोटल यहां पे जीते हैं। किस किस ने जीते हैं? एक जीता है आपका बजरंग पुनिया ने, ठीक है, दूसरा आपका जीता है विनेश फोगाट ने। अभी इससे पहले कॉमनवेल्थ हुई थी, गोल्ड मेडल जीता था विनेश फोगाट ने, बट इस बार क्या हुआ यहाँ पे आपको बता दूं, यहाँ पे इन दोनों ने कौन सा मेडल जीता है, इन दोनों ने मेडल जीते हैं ब्रॉन्ज, ठीक, दोनों ने यहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। बजरंग पुनिया किस कैटेगरी में खेलते हैं, वो खेलते हैं सिक्सटी फाइव के जी की कैटेगरी में। और अगर हम बात करें यहाँ पे आ, इस पूरे इवेंट की, तो विनेश फोगाट की अगर बात की जाए तो ये इनका second world wrestling championship medal था। ये किस कैटेगरी में खेलती है, ये खेलती है फिफ्टी थ्री के जी कैटेगरी में। अब इसके अकॉर्डिंग आप लोग चेक कर लो कि कौन कौन से सही है। Bajrang Punia has won men fifty sixty five bronze medal in world wrestling championship, fourth medal बिल्कुल सही है, यानी कि सेकंड ऑप्शन सही है। फर्स्ट की बात की जाए, जापान ने टॉप किया और इंडिया का रैंक ट्वेल्थ रहा दो मेडल्स के साथ, तो ये भी बिल्कुल सॉरी यहाँ पे अगर बात की जाए इंडिया का रैंक इसमें क्या रहा था, अगर इस पर्टिकुलर गेम की बात की जाए तो इस आ, जो चैंपियनशिप यहाँ पे अभी हाल ही में सेवनटीन एडिशन हुआ है तो इसको जीता यू एस ए ने है, ठीक है, यू एस ए ने यहाँ पे टॉप किया है सब मेडल टैली में, जापान सेकंड रहा है, तो यानी कि पहला ऑप्शन हो गया गलत, सेकंड एंड थर्ड आपके हो गए सही, तो आंसर हो सकता होगा आपका both option second and third. Next पे आते हैं, I hope यहाँ पे आपको पूरे चैंपियनशिप के बारे में एक ओवरव्यू मिल गया होगा। अभी हाल ही में कौन सा ऐसा आ, जो इवेंट हुआ है जो दुरंत कप हुआ, अब देखो पेपर में आपको ये भी पूछा जा सकता है कि दुरंत कप किस स्पोर्ट्स के साथ रिलेटेड, जरूरी नहीं आपको हर बार प्लेयर का पूछा जाएगा। दुरंत कप किसके साथ रिलेटेड है, ये है फुटबॉल के साथ। अब एक होमवर्क भी ले लो, मेरे को बताओ थॉमस कप किसके साथ रिलेटेड है, किस स्पोर्ट्स के साथ। बहुत बार ये दोनों कप पूछे जाते हैं।
तो दुरंद कप किसने जीता है अभी हाल ही में? तो ये जीता गया है बेंगलुरु फुटबॉल क्लब के द्वारा, जिसकी आप लोग बहुत सारी वीडियोस भी हर जगह पे देख रहे हो, आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसमें जो स्पोर्ट्स पर्सन है उन्हें साइड में किया जा रहा है और खुद जो मिनिस्टर्स हैं बड़े बड़े वो आगे आके फोटो खिंचवा रहे हैं कप के साथ। तो यहाँ पे आप लोगों को ये आइडिया हो जाएगा, अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखी है तो आप लोगों को अगर नहीं पता तो वो दुरंद कप था, जीता गया था बेंगलुरु फुटबॉल क्लब के साथ। आ, तो ये याद रखिएगा, यहाँ पे पूछा जा सकता है। अगर एक और चीज यहाँ पे पूछी जाएगी कि जीता इसके कैप्टन कौन थे बेंगलुरु फुटबॉल क्लब के, तो इसके कैप्टन है सुनील छेत्री जी। और सुनील छेत्री जी इंटरनेशनल गोल्स में रोनाल्डो और मेसी के बराबर चलते हैं, मतलब उनसे कम है लेकिन उनके जितने इंटरनेशनल गोल्स इन्होंने दागे हैं। नेक्स्ट पे आ जाओ। अभी हाल ही में आ, यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ने आ, क्या किया है, हैदराबाद लिबरेशन डे यानी कि national integration day celebration on seventeen September twenty twenty two to commemorate seventy five years of liberation of Hyderabad. अब जिन लोगों को ये हिस्ट्री का पार्ट पता है तो आप लोगों को आ, ये चीज़ पता चल गई होगी कि ये क्यों मनाया जाता है इंटीग्रेशन डे। जब देश का हमारे का बंटवारा हुआ था, मैप मैं गलत बनाऊंगा तो उसके लिए माफ़ी, तब कुछ जगहें ऐसी थी जिन्होंने आ, मना कर दिया था कि वो किसी के साथ नहीं जाएंगे, जिसमें एक तो हमारा जे एंड के था, ठीक है, एक आपका जूनागढ़ था और एक आपका आता है हैदराबाद। निजाम जो थे हैदराबाद के, इन तीनों ने मना कर दिया था कि हम ना इंडिया ना पाकिस्तान के साथ जाना चाहिए। तो वहां पे उस समय हैदराबाद में जो मेन जो पार्टीशन ऑफ इंडिया का दौरान नाइनटीन फोर्टी सेवन में ये इन्होंने डिक्लेयर किया था। और आपको पता है कि एक बहुत बड़ी हैदराबाद एक बहुत बड़ी जो प्रिंसली स्टेट थी उस समय पे थी, और उस दौरान <coughs> हैदराबाद में बेसिकली सोलह डिस्ट्रिक्ट थी, जिसमें आठ तेलंगाना की डिस्ट्रिक्ट थी, पांच मराठा मराठावाड़ डिस्ट्रिक्ट थी, तीन कर्नाटका की जो थी। आ, तो इंडिया के जो उस समय के होम मिनिस्टर थे, क्या नाम था उनका? उनका नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनके बर्थ एनिवर्सरी को हम लोग किस रूप में मनाते हैं, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को। अब ये भी कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना, इजी क्वेश्चन है। आ, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने डिसाइड किया था कि ये हमला करेंगे किस पे, अनेक्स करेंगे हैदराबाद को। उस ऑपरेशन का नाम क्या था? अब आपके मॉडर्न हिस्ट्री आपके पेपर में है, जरूरी नहीं है कि आपको मॉडर्न हिस्ट्री में क्वेश्चन ये पूछे जाए घिसे पिटे क्विट इंडिया मूवमेंट कब हुआ था, मतलब घिसे पिटे इन the sense जो बार बार आते जाते हैं, इवेंट को नहीं कह रहा मैं। तो यहां पे क्या है, उस ऑपरेशन का नाम क्या था? उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन पोलो। अगर आप में से बच्चों को ये आंसर, इस ऑपरेशन का नाम पता था तो आपकी तैयारी नेक्स्ट लेवल पे है। पोलो की फुल फॉर्म क्या थी? आ, इनका आंसर था, आ, पोलो की फुल फॉर्म थी पुलिस एक्शन अगेंस्ट हैदराबाद। ठीक है, अब यहां पे जो निजाम थे उस समय के, मीर उस्मान अली खान, जो सेवंथ इन the line थे आसाफ जाही डायनेस्टी के, उन्होंने सरेंडर कर दिया था हैदराबाद को इस ऑपरेशन के दौरान और इसको इंडियन टेरिटरी में ऐड कर दिया गया था। किस दिन कर दिया गया था? सत्रह सितंबर नाइनटीन फोर्टी एट में। अब यहां पे नाइनटीन फोर्टी सेवन से कंफ्यूज मत कर देना, सेवनटीन सितंबर नाइनटीन फोर्टी एट में ये चीज जो हुई थी यहाँ पे हुई थी और इस डे को हैदराबाद लिबरेशन डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक है, और इसको अगर हम बात करें महाराष्ट्र के द्वारा भी मराठावाड़ लिबरेशन डे के रूप में मनाया जाता है और हैदराबाद कर्नाटका लिबरेशन डे के रूप में कर्नाटका में मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपका हिस्ट्री का लेक्चर भी साथ साथ में हो गया, तो ये याद रखिएगा। अभी हाल ही में, अब आपको मैं एक और चीज बताता हूँ, तेईस सितंबर को जम्मू कश्मीर में महाराजा हरि सिंह के बर्थ एनिवर्सरी पे भी हॉलीडे डिक्लेयर किया गया है। काफी एक प्रोटेस्ट भी यहाँ पे चला था। रीजन क्या था, अब ये चीज को समझना जरूरी है। जम्मू कश्मीर भी उस टाइम पे ये डिसाइड कर चुका था कि वो किसी के साथ नहीं जाएगा, बट पाकिस्तान ने जब यहाँ पे इन्वेड किया तो यहाँ से जो हमारे जम्मू कश्मीर के उस समय महाराजा थे हरि सिंह जी, उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को साइन किया था। किस डेट को किया था, अब ये भी आपका होमवर्क है, ताकि उस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के थ्रू जे एंड के किसका पार्ट बन गया था, इंटीग्रल पार्ट बन गया था इंडिया का। तो यहां पे लोगों की डिमांड ये थी कि जिसकी वजह से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन आया है और उसी के इंसान के बर्थ एनिवर्सरी पे भी यहाँ पे छुट्टी का पूरा होना चाहिए और उनकी पूरी यहाँ पे चीजें जो चलाई गई थी। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, बेसिक चीजें, तो ये आपको पता होना चाहिए कि आ, आ, अब आप, मुझे नहीं लगता आप में से किसी बच्चे को भी भूलेगा कि हैदराबाद लिबरेशन डे कब मनाया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, सितंबर बारह दो हज़ार बाईस को इंडियन नेवल शिप सतपुरा और P eight I maritime patrol aircraft Indian navy के रीच करे हैं डार्विन ऑस्ट्रेलिया में, किस मल्टीनेशनल एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? इस एक्सरसाइज का नाम है एक्सरसाइज ककाडू ट्वेंटी ट्वेंटी टू। अगर पेपर में पूछा जाएगा कि एक्सरसाइज ये कहाँ पे होगी, ये डार्विन में होगी, जो कि नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलियन एक्सरसाइज एरिया है, जिसको नाक्सा भी कहा जाता है। यहाँ पे इसको कंडक्ट करवाया जाएगा। बहुत सारी कंट्रीज जो है यहाँ पे आएंगी। थीम क्या है इसकी? तो इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है पार्टनरशिप, लीडरशिप एंड फ्रेंडशिप। तो ये भी याद रखना, ठीक है। यहां पे ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग।
International coastal clean up day हर साल ऑब्जर्व किया जाता है किस डेट को? ये किया जाता है सत्रह सितंबर के दिन ही। इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी connecting people for a trash free coast line. तो ये दोनों चीजें याद रखना। एग्जैक्टली uh, अगर बात की जाए तो ये थर्ड सितंबर सेवनटीन सितंबर को हर साल नहीं मनाया जाता, ये हर साल मनाया जाता है थर्ड सैटरडे को। फिर वो जिस भी दिन आता है, अगर आपसे पूछा जाएगा पेपर में, जरूरी नहीं आपको पेपर में ऑप्शन दे दिए जा सकते हैं कि ये इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप कब मनाया जाता है, ऑप्शन दे दिया जाएगा first Saturday, second Saturday, third Saturday. तो ये भी याद रखना, ये आपको एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, name the state who recently announced the first ever cinematic tourism policy which will help in strengthening of film infrastructure. अब हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के द्वारा अनाउंस किया गया है कि यहाँ पे इन्होंने एक पॉलिसी लाई है, सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी, जिसके तहत कहाँ पे गुजरात में, कहाँ पे अहमदाबाद में यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है। तो पाँच साल के लिए पहली चीज़ तो ये इफेक्टिव रहेगी दो हज़ार बाईस से लेके दो हज़ार सत्ताईस तक। और यहाँ पे कोशिश की गई है जो फिल्म इंफ्रास्ट्रक्चर है गुजरात का उसको मजबूत किया जा सके, ताकि जितने भी financial and non financial incentives होते हैं फिल्म मेकर्स को वो यहाँ पे मिले और प्रमोट किया जा सके सिनेमैटिक टूरिज्म को through the development of in film infrastructure. और आपको बताना है जम्मू कश्मीर में, या फिर अगर मैं बात करूं कश्मीर में, अभी रिसेंटली एक थिएटर जो है बहुत टाइम के बाद ओपन हुआ है, वो कहाँ पे, किस डिस्ट्रिक्ट में हुआ है, ये आप लोगों का होमवर्क है। आप लोग बताइएगा ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट पे आओ, world first intercontinental carnivore translocation translocation जो अभी हाल ही में हुई है वाइल्ड चीतास की, uh, ये कहाँ पे हुई है, ये किस जगह पे हुई है प्रोजेक्ट चीता के तहत। या फिर अगर हम बात करें ये जो प्रोजेक्ट चीता जो है या फिर जो वाइल्ड चीता जिनका नाम ये भी याद रख लेना, ये कहाँ पे आए हैं, किस नेशनल पार्क में आए हैं। पेपर में ये नेशनल पार्क डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि किस स्टेट में है, तो ये आए हैं कूनो नेशनल पार्क में। न्यूज में आप लोगों ने देखा होगा, मीडिया ने बढ़ चढ़ के इसको कवर किया था। किस जगह पे आए हैं, किस जगह पे है, तो ये है मध्य प्रदेश में। पेपर में दो चीजें पूछी जा सकती हैं, पहला कि कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है, दूसरा ये किस प्रोजेक्ट के अंडर आए हैं। तो ये प्रोजेक्ट चीता के अंडर आए हैं। आप लोगों ने इससे ज्यादा तो आप लोगों ने न्यूज में देख ही लिया होगा। नामीबिया से ये लेके आए हैं। नामीबिया का अब यहाँ पे क्या है, नामीबिया की कैपिटल क्या है, नामीबिया की कैपिटल क्या है, नामीबिया की कैपिटल है विंडहोक, ठीक है, ये भी याद रख लेना। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीएथ लास्ट आज का। अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने लॉन्च किया है सीएम the हेसी, यानी कि let's inform the C M, एक portal to address public grievances. ये हाल ही में सीएम the हासी किया गया है मणिपुर के सीएम एन बीरेन के सिंह के एन बीरेन सिंह जी के द्वारा।
इन्होंने भी हाल ही में ये लॉन्च किया है वेब पोर्टल, इम्फाल मणिपुर में किया था, ताकि जितने भी पब्लिक है वो अपने ग्रीवेंसेस को रेस कर सके इस वेब पोर्टल के थ्रू। तो ये थे हमारे September थर्ड वीक के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चंस भी आपको पूरे एक्सप्लेन किए। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत जल्द मैं आपको जो एक round up, yearly round up लेके आता हूँ, क्योंकि मुझे आज भी याद है, पता नहीं चला कब जनवरी में मैंने ये शुरू किया था और अब सितंबर भी हमारा ऑलमोस्ट खत्म होने पे आ चुका है। इसको हम लोग यहाँ पे कर देंगे। और अगर आप में से जो बच्चे जम्मू कश्मीर से हैं, अगर आप लोगों को कोई भी कोर्स लेना है हम लोगों का, जिसके रेट ऑलरेडी पाँच सौ रुपये थे, हमने उसको भी घटा के चार सौ कर दिए हैं सिर्फ दो दिन के लिए डिस्काउंट में। पूरे video lectures, notes, mock test, topic test, sectional test सब आपको वहां पे मिल जाएगा। फिर वो आप वी एल डब्ल्यू का चाहते हैं, जे के पी एस I का चाहते हैं, एफ डबल ए का, या फिर अगर Forester की बात की जाए, Sub Inspector Finance की की जाए, इलेक्शन असिस्टेंट, पटवारी जिसमें उर्दू के लेक्चर्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे, stock assistant, veterinary pharmacist, junior assistant, इन सब के कोर्सेज, मॉक टेस्ट आपको सब TRIPLE S की ऐप पे अवेलेबल करवा दिए गए हैं, आप लोग ले सकते हैं। सिर्फ एक दिन के लिए डिस्काउंट आप लोगों को मिलेगा। महाराजा हरि सिंह जो मैंने आपको अभी बताया, उनकी बर्थ एनिवर्सरी की ही छुट्टी के लिए ये ऑफर भी आप लोगों के लिए चलाया गया है। तो okay guys, bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। लेक्चर पसंद आएगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा। तबीयत खराब थी, अगर कुछ अगर चीजें मिस हो गई तो उसके लिए माफी। जल्दी ही रिकवर होकर मैं और अच्छा लेक्चर आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। Okay guys, see you soon, bye bye, take care, all the best.